स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल diploma classes में। तो आज का वीडियो वैसे लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है जो भी लोग bihar polytechnic या bihar paramedical का प्रवेश परीक्षा अब की साल यानी 2022 में देने वाले हैं। तो जैसा कि आप सभी को मालूम होगा और मालूम नहीं होगा तो हम आप सभी को बता देते हैं, जो आप लोग का एग्ज़ाम सेंटर है यानी परीक्षा सेंटर वो अब चेंज हो गया है। तो इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं कि आप लोग का जो पहले वाला एग्ज़ाम सेंटर था आखिर कहाँ पे चला गया है। इसके साथ साथ ये भी बताने वाले हैं कि जो नया एडमिट कार्ड है आखिर कैसे डाउनलोड होगा। इसके बाद बताने वाले हैं कि आप लोग कैसे मालूम कीजिएगा कि आपका एग्ज़ाम सेंटर चेंज हुआ है या नहीं हुआ है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट एक कन्फ्यूजन में पड़ गए हैं और बोल रहे हैं सर जो मेरा सेंटर कोड है वो मैच नहीं कर रहा है, तो आखिर ऐसा क्यों हुआ है। इसके साथ साथ ये भी बताने वाले हैं कि परीक्षा में आपको क्या-क्या लेकर के जाना है, यानी एग्ज़ाम सेंटर पर कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर के जाने हैं। तो अगर आप लोग इस वीडियो को अंत तक देख लेते हैं तो आपके जितने भी डाउट्स हैं सभी क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए सबसे पहले आप सभी को बता दें कि परीक्षा में क्या-क्या लेकर के जाना है। तो देखिए, पहला है एडमिट कार्ड। अगर आप लोग पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट हैं तो पॉलिटेक्निक का एडमिट कार्ड को लेकर के जाना है। अगर आप लोग paramedical के स्टूडेंट हैं तो आपको paramedical का जो एडमिट कार्ड है उसको लेकर के जाना है। दूसरा है कलम, ब्लैक या ब्लू आप लोग लेकर के जा सकते हैं। मेरा कहना आप लोग अगर मानेंगे तो ब्लैक पेन को लेकर ही जाइएगा, क्योंकि जो ब्लैक पेन होता है जब आप लोग ओ एम आर शीट को रंगिएगा तो वह अच्छा से फिलअप होता है। तीसरा है आधार कार्ड। ठीक है, आप लोग आधार कार्ड को ले सकते हैं या मैट्रिक या इंटर का जो एडमिट कार्ड है उसको आप लोग ले लीजिएगा। उसके अनुसार जो आपका डेट ऑफ बर्थ है वहाँ पे और जो आप लोग का एडमिट पर होता है डेट ऑफ बर्थ उसको मैच किया जाता है। इसके बाद है हैंड सैनिटाइजर। ठीक है, इसके बाद है मास्क। जितने भी स्टूडेंट हैं आपको मास्क लगाकर ही एग्जाम सेंटर पर जाना है। अगर आप लोग मास्क को लेकर के नहीं जाएंगे तो एग्ज़ाम सेंटर में एंट्री लेने नहीं दिया जाएगा, इसका आप लोग खास ध्यान रखिएगा। अगला है फ़ोटो, और फ़ोटो वैसा ही होना चाहिए जैसा आपके एडमिट कार्ड पे लगा हुआ है। इसके बाद नोट में है चप्पल और हाफ टी शर्ट पहन के ही जाना है एग्ज़ाम सेंटर पर। आप लोग जूता और फुल शर्ट को पहन करके नहीं जा सकते हैं। इसके बाद है क्या क्या लेकर के नहीं जाना है, तो देखिए घड़ी, एटीएम कार्ड, मोबाइल या अन्य कोई इलेक्ट्रॉनिक उपकरण को आपको एग्ज़ाम सेंटर में लेकर के नहीं जाना है। अब चलिए आप सभी को बता दें कि आप लोग कैसे मालूम करेंगे कि आपका जो एग्ज़ाम सेंटर है वो बदला है या नहीं बदला है। तो इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके पास जाती रहे। तो आप लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पर देख सकते हैं कि यह बीस dcece का ऑफिशियल नोटिस है और इस नोटिस को 26/7/2022 को जारी किया गया था। अब चलिए आप सभी को बता दें कि आप लोग कैसे चेक कर पाएंगे कि हमारा एग्जाम सेंटर चेंज हुआ है या नहीं हुआ है। तो यह जो पीडीएफ है इसको थोड़ा सा आपको नीचे करना है और जैसे ही आप लोग इसको नीचे करेंगे तो एक जगह ऐसा दिखेगा, ठीक है, ऐसा बिंदु का ऑप्शन, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे तो एक जगह दिखेगा फाइंड का ऑप्शन। तो देखिए जो आप लोग का एडमिट कार्ड है उसको आप लोग अपने हाथ में ले लीजिए और वहाँ जो आप लोग का एडमिट कार्ड है वहाँ पर लिखा होगा एग्जाम सेंटर कोड और सेंटर कोड के बगल में जो भी डिजिट होगा ग्यारह जीरो एक दो तीन चार पाँच जो भी होगा उसको यहाँ पे आप लोग डालिए। जैसे कि हम यहाँ पे एक जो सेंटर कोड है उसको डालते हैं ग्यारह जीरो और पाँच। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं हम इसको सर्च कर दिए हैं। अब हम वहाँ पे सर्च करेंगे तो देखिए जैसे ही हम सर्च करेंगे तो ऐसा पीला कलर में हमको दिख जाएगा। अगर आपका दिख रहा है तो एग्ज़ाम सेंटर चेंज हुआ है, अगर नहीं दिखेगा यानी नहीं मैच करेगा तो इसे साफ-साफ क्लियर है कि जो आप लोगों का एग्ज़ाम सेंटर है वो चेंज नहीं हुआ है। जहाँ पे आप लोग का पहले एग्ज़ाम सेंटर है वहीं पे एग्ज़ाम देने के लिए जाना है। लेकिन अगर आपको यहाँ पे डिजिट को डालने के बाद ऐसा कुछ दिख रहा है यानी इसका मतलब है कि जो आप लोग का एग्ज़ाम सेंटर है वो चेंज हो गया है। और इस पीडीएफ को हम अपने टेलीग्राम पर अपलोड कर दिए हैं। अगर आप लोग इस पीडीएफ को लेना चाहते हैं तो आप लोग हमारे टेलीग्राम से ले सकते हैं और जो टेलीग्राम का लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। और यह जो है जितने भी लोग एग्ज़ाम देने वाले हैं आप लोग एक बार चेक कर लीजिए। अगर चेक नहीं करते हैं तो आप लोग क्या कीजिएगा, जो पहले वाला एग्ज़ाम सेंटर है आप लोग वहीं पे पहुंच जाइएगा और वहां जाने के बाद मालूम चलेगा कि नहीं ये तो हमारा एग्ज़ाम सेंटर नहीं है, हमारा एग्ज़ाम सेंटर चेंज हो गया है। तो अभी आपके पास बहुत समय है, आप लोग क्या कीजिए कि इस पीडीएफ के अनुसार यहाँ पे अपना डिजिट को डाल करके चेक कर लीजिए कि जो आप लोग का एग्ज़ाम सेंटर है वो चेंज हुआ है या नहीं हुआ है। और बहुत सारे स्टूडेंट का एक क्वेश्चन था कि सर जो हम लोग का एग्ज़ाम सेंटर चेंज हुआ है इसका नया वाला एडमिट कार्ड आएगा या उसी पे एग्ज़ाम होगा। तो यहाँ पे साफ-साफ लिखा गया है, देखिए नए परिवर्तित परीक्षा केंद्रों के लिए सेंटर कोड एवं निर्गत एडमिट कार्ड ही वैध रहेंगे, यानी इसके लिए कोई एडमिट कार्ड जारी नहीं होगा।